कि यह हैं दोस्तों यह है हमारी इबुक जो कि हमने के वियस सी पीटी के लिए बनाया है इस्पेशल जिसमें आपको अमेस आफिस के सारे आप से यहां पर देखने मिल जाएंगे मिस वार्ड एक्सल पाउर पॉइंट एक्सेस और इंटरनेट उसके लिए हमने इस पर मैंसे की भी लगाया है तो जो हम एमसे की की सिरीख चला रहे हैं इसमें हमने दो चैप्टर यहां पर किलियर कर लिए हैं हम आपने भी इबुक नहीं लिया है तो आप इसे ले सकते हैं यहां पर नंबर दिया गया इस नंबर पर आप वार्ट सब्सक्राइब करेंगे आपको वहां पर पीडियाफ मिल जाएगी थोड़ा मजूब कर देता हूं 94 15 190 193 है वहां पर एक क्यूर कोड मिलेगा आपको इस तरे का यह तो आप इस पर पहले सकैन करके भेज सकते हैं या फिर आप वहां पर मिलेगा वहां पर भी आप इसके इसका पर देना होगा उसके बाद आपको पीडियाप मिल जाएगी यह कि सुखरते हैं तो यहां पर हमारी एबूप का यहां पर पावरपॉइंट का जो पहला सवाल है आप यहां पर देख पा रहे होंगे इस फीचर यूज टू चेख स्पेलिंग अब दर टेक्स्ट यह कौन सा फीचर है जो शुरू इस पेलिंग चेक करता है तो यह स्पेलिंग फीचर ही है मैं आपको PowerPoint ओपिन करके दिखाता हूं यह है PowerPoint यहां पर आप आएंगे Review में तो आपको मिलेगा spelling यहां पर दिख रहा है आप इसकी shortcut की F7 होती है आप इसको प्रेस करेंगे कोई भी spelling रहेगी वो चेक हो जाएंगी तो यह भी पूछा जा सकता है इस spelling किस से चेक की जाती है इस question है which view help to rearrange the slide easily and quickly note page slide master, slide shorter और normal यह हो जाएगा slide shorter view to help arrange the slide easily and quickly दोस्तों जब आप आएंगे PowerPoint के view option पर आप यहां पर देखेंगे slide shorter का आपको option मिलेगा और इसकी नीचे यहां पर लिख के आ रहा है see thumbnail of all slides in your presentation to easily rearrange them अब यहां पर हम पहले कोई slide open कर लेते हैं उसके बाद देखते हैं मेरे ख्याल इसमें कोई data है नहीं जिसा कि आप यहां पर नार्मल मूड में देख पा रहे होंगे एक एक question दिख रहा है अब इसकी कहूं लेकर slide starter पर click करेंगे एक साथ यहां पर हमें चार के चारो slide दिख रही है यह है slide starter इसे आप quickly arrange कर सकते हैं जैसा कि यहां पर question में जो दे रहा है quickly arrange तो इसको arrange करने के लिए हम क्या करेंगे कोई भी slide पकड़ेंगे इस तरह से mouse press करेंगे इसको इधर कर देंगे इधर कर देंगे जो जहां मन हों आप arrange कर सकते हैं आपके सामने सारी slide दिखेंगी यह नक्सट वेस्ट वेस्ट्वेर आप Google Apple Android Microsoft Microsoft अप्रेशंच विच प्रिजेंटेशन प्रोसेसिंग सप्ट्वेर कांसा है वास्ट गूगल क्रोम मुजिल अफैर फार्फोक्स और प्वाइंट दोजार साथ यही है यहां पर यह एक एंटिवारस है जूगल क्रूम क्या है ब्राउजर है मुझीला फैरफाक्स यही ब्राउजर है यही आपका प्रिजिन्टेशन सफ्ट्वेर है इस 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 दर राइट टर्म आप प्रिजिन्टेशन पेज चार्ट स्लाइड किलिपार्ट इमेज जो प्रिजिन्टेशन पेज होता है इसमें सारे जो होती है स्लाइड होती है स्लाइड क्या होती है जिसे यहां पर मैं आपको दिखाया यह सारी एक एक स्लाइड है जब आप कोई भी पीपीटी रन कराते हैं तो एक के बाद दूसरी स्लाइड आ दिए जो दूसरा content आता है और फूरसे slide ही होता है जैसे हाँपर पहली slide कि मुझे मैंने इसको hide किया इस वज़से आपको कम दिख रहा होगा दीकिए उत्तर पुदेश की राधानी क्या है पहले slide ये दूसरी slide यहाँपर मैत का question है कि जोन करते रहा हूं थोड़ा सा इस्टिस लाइड यह है कि जोटिस लाइड यह है तो चार स्लाइड इसमें बढ़ी हूं इसको ही स्लाइड बोलते हैं कि निस्ट क्वेश्चिन है इस टर्म इस नाट रेटेट विद फांट फांट grammar, फांट color, font size, font face यहाँ पर जो एंसर होगा वो font if font का कोई यहां पर grammar नहीं होता है font color होता है, size होता है, face होता है लेकिन grammar नहीं होता है उफट तु बाइक, दे अब्जेक्ट टु वन लेवल या तु आल अब्जेक्ट यह क्या होगा? align, rotate, send to back or bring to the font यहां पर इसके वर्ड से इसमन में आ रहा है रिफर टू बैट दा अबजेक्ट और वन लेबल या तू आल अबजेक्ट नहीं कोई अबजेक्ट है उसके पीछे आपको कुछ ले जाना है तो उसके लिए यहां पर सेंड टू बैक करेंगे दोस्तों जीस्याँ पर हमने लिखा हुआ है सब्सक्राइब अब आप यहां पर आएंगे अर्रेंज में यहां पर देखेंगे बिरिंगट टू फ्रट शेन्ड टू बैक यह आप संड देखने को मिलेगा दोस्तों यहां पर यह समझ में आएगा नहां इसको हम यहां पर रखते हैं उठाके उसके बाद हम यहां पर चेंज देखते हैं करके अब जब आप इसको बैक कर देंगे तो यह इसके पीछे चला जाएगा आप देख पा रहे होंगे यहां पर यह जो अच्छा लिखा हुआ है सब्सक्राइब यह देखिए 206 के नीचे जला गया है अब हम अगर इस वाले को सेने टू बैक करेंगे तो हमारा उपर आ जाएगा अब देख रहेंगे आप उपर आ गया है इसको अगर हम अगर अगर आप अगर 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 यहां पर आपको यहां पर करना है अगरा बटन ट्रेडियूस दविंडो टू और अइकन बट वर्ड इस्टिल रिमें अइक्टिव यह कह रहा है अब काने बटन है मैक्समाइज मिनमाइज पूरिस्टोड बिससेर कि हमने मैश्कार रख जिसको हम मिनमाइस कर देंगे तो यह एक्टिव रहेगा कटें का नहीं है इस ही मिनिमाइज हो जाया दो मरगा कि देंगा यहां पर आपको दो रहें को you can use the इसको जूद करना है to insert symbol on dialog box, test dialog box, paragraph dialog box और symbol dialog box देखते हैं पहले symbol के लिए कहां पर हम आएंगे पाउपकाईंत में पहर हम यहां से जाएंगे insert में आप चुकि हमें सिंबल लगाना है तो यहां पर हम आएंगे यह हमारा सिंबल राइलाग बाक्स है यहां से हम सिंबल सेलेट करेंगे जो भी सिंबल हमें लगाना है यहां पर कापी राइट रजिस्टर का कोई भी जो भी हम सेलेट करेंगे वो लग जाएगा यहां पर श्रेट करना चाहूं तो यहां पर लगा सब्सक्राइब अब यहां पर देख पा रहे हूं कि यह लग गया है सिंबल यहां पर पूचा जा रहा है इस दिखते हैं start presentation from beginning कोई presentation को start करने के लिए को कौन सा की press करना होता है तो यह 5 की अवी पर दिखाते हैं जैसे स्लायड है अब ही रन नहीं कर रही है यहां पर खूलə है लेकिंग जब आफ 5 की परिस्ट करेंगे आप देखेंगे कि आपकी स्लाइड यहां पर यह देखिए पावरपॉइंट प्रेजन्टेशन यह हमारा रन कर गया है क्योंकि इसे हमने मुगाइल के लिए बनाया था इस वज़े से यह आपको पूर्टाइड फार्म में दिख रहा होगा यहां पर देखिए यह इस तरह से स्लाइड रन कर रही है यह किस तरह से होगा है एफ फाइब की मदद से हो रहा है यहां पर इस इंड हो गया है नेस्ट क्वेस्टिन चलते हैं विच की हेल टू मूव दा बीगिनिंग अफे लाइन कौन से की है जो किसे एक लाइन के मूव करने के लिए काम आती है शुरू में लगाते है और दोस्तों यहां पर इसके महरें के मतलब यह है यह से आपको इस सेंटेंस लिखे हुए है कौन से की है जो आपको लाइन के शुरुवात में लेके आती है इसका मतलब यहाँ पर यह है English translation में mistake हो रहा था तो यह हो जाएगा Home Home बटन है आपके keyboard में मिल जाएगा उसको दबाएंगे तो आप शुरुवात में आ जाएंगे किसी भी लाइन या किसी भी paragraph किसी भी sentence के To make the selected test italic shortcut की तो यह सभी की shortcut की होते है control key से हम italic करते हैं control key से हम hyperlink लगाते हैं hyperlink क्या होता है किसी भी text पर link लगाना किसी भी text पर कोई भी website का किसी भी चीज का link डाल देते हैं जिससे कि आप उस page पर पहुंच जाते हैं control Z से आप undo करते हैं which powerpoint view display each slide of the presentation as thumbnail and used to a rearrangement को थो ने पहले बताया था slide starter है यहाँ पर to delete the selected test प्रेस क्या करेंगे तो delete भी करेंगे simple सा है press delete one word to the right यानि कि आपने जैसे कुछ लिखा हुआ है यहाँ पर जैसे मैंने यहाँ पर dream job with तो आपको उगा right वाले text को delete करना है तो आप क्या प्रेस करेंगे इसका कहने का मतलब यह है तो control plus delete करेंगे तो आपको right का delete होगा सिर्फ delete प्रेस करेंगे तो आपको पीछे का delete होता चला जाएगा तो यहाँ पर यहाँ पर यहाँ खतम होता है powerpoint आप हम आपको थोड़ा चीज़े कुछ और बता देते हैं यहाँ पर question मेरे कुछ कम ही थे जिसे powerpoint में question पूछा जाता है पर पर पॉइंट में नई slide को जोड़ने के लिए क्या प्रेस करते हैं जिदा तर लोग control n कहते हैं लेकिन control n नहीं होता हूँ control m होता है यहीं पर लिख दे रहा हूँ new slide को एड़ करने के लिए start cut की होती हो control plus m होती है यह सिर्फ powerpoint में ध्यान देना रहता है जैसे कि यहां पर अगर हम फाइल में जाएंगे जहां पर new पर आएंगे तो नई slide आएंगी जहां पर देख पाएंगे अगर हम keyboard से control m प्रेस करेंगे तो यह automatic new slide यहां पर आ जाईए यह new slide नहीं थी यह new करने पर यहां पर एक नया पुरा वहीं खुला था लेकिन यहां पर भी slide यहां पर देखिए पहले साइड यह दूसरी हमने ब्लैंक यहां पर कर देए एक नई slide जोड़ने के लिए यहां पर एम का पुर्योग किया जाता है अगर रहे होंगे अगर हम को एक और जोड़ना है तो control m करेंगे इन से क्या होता है control n से एक नया प्रजेंटेशन खोल जाता है यहां पर देख पा रहे होंगे प्रजेंटेशन थिरी तो नया अगर open करना है यानि मैं आपको थोड़ा सा हो clear करता हूं new slide add करनी है तिर्फ slide add करनी है तो slide के लिए यहां का प्रयोग करेंगे नया presentation अगर खोलना है तो उसके लिए फिर आप end का प्रयोग करेंगे कि यहां पर थोड़ा सा अंतर है और सवाल जदातर यहां वाला प्रूचा जाता है सभी लोग एन लगा देते हैं और पावर पॉइंट में क्या है इसमें तो ज़्यदा कुछ है नहीं यहांसे इं helping करते हैं कोई भी चीज जिस तरह से सबस्कुत सब्सक्राइब है यह पाउर पॉइंट की डिजाइन है इसके बैग्राउन में ने देखने कर दो हो यह डीजाइन होती है इसे यहां पर आप देख पा रहे हैं आप transition क्या होता है कि एक slide से दूसरी slide के बीच जो effect रहता है उसे transition कहते हैं जैसे कि अगर मैं इस effect को देखना चाहूं यहां से slide सो पर जाऊंगा और from current slide या फिर यहां से खालो करते हैं देखिए गझाभ यह जो इफ्यक्ट आ रहा है एक स्लाइट से दूसरी स्लाइट के बीच जाने में अवे यह स्लाइट से दूसरी स्लैट जबसनेंगे और जो एफ्यक्ट Euan को देखने को मिलेगा जैसे हैं कि हम स्प्रक्रें और बाउंस करके अच्छा ने चाहिए यह Connor कई हिसे इनिमेशन बाइन हो के आए यह निमेशन जाहिए उत्तर झालग तरीके लिए देखिए फ्लाई आउट का भी आफ्टन है यह उड़के चला जाएगा बाहर है बहुत सारे आफ्टन है यह सब है एनिमेशन यह क्या है ट्रांजीशन होता है स्लाइड के बीच लगता है एक स्लाइड से दूसरी स्लाइड के बीच जो ट्रन इफेक्ट पड़ेगा वो देख इस्तरे का इफिक्ट है एक यह सारे ट्रांजीशन है जो कि एक स्लाइड से दूसरी स्लाइड के बीच लगते हैं और एडिमेशन उस नॉसलाइड के अंदर के जो आपजेक्ट होते हैं उस पर लगते हैं और यहाँ पर कुछ खास है नहीं बाकी यापिपोल सकता है कि कौन से चीज किसके अंदर है तो आप यहाँ पर देख पाया है कि Design के लिए अलग से टाइब है Transition के लग है इनिमेशन के लिए अलग है Slide So का अलग से है इसमें आप Slide Hide भी कर सकते हैं जिसे आप चाहे से customize स्रिमाइज स्लाइड यहाँ पर कर सकते हैं और यह आपका होम I hope आपको यहाँ पर पाउर पॉइंट अच्छे से समझ में आया होगा हम इसको क्रोज करते हैं पाकी कोई प्रब्लम होती है तो आपको कमेंट बाक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं आपको रिपलाई दे देंगे वीडियो चलागा तो लाइक करिए और चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब नहीं है तो कर लिए तक तक के रिवाइटेकर जहीं बंदे मातरा में